बॉक्साइट बॉक्साइट एल्मूनियम धातू का प्रमुक्स्त्रोत है भारत में बॉक्साइट के प्रचुर भंडार है भारतिय भूगर्भिक सर्वेक्षन विभाग के अनुसार 2010 में कुल भंडार 348 करोड टन था देश के कुल अनुमानित भंडार का लगभग आधा ओडिशा राज्य में है इसके अलावा आंध्र प्रदेश, गुजरात, चत्तिसगड और महराश्ट में बॉक्साइट के भंडार है ओडिशा के काला हांडी, कोरापुट, संबलपूर, बलांगिर और क्योजर जिले और कोर्वा जिले में बॉक्साइट के विशाल भंडार है कोईला, उर्जा के स्त्रोतों में कोईला प्रमुक्सन साधन है प्रारम्भ में कोईले का उप्योग इंधन के रूप में किया जाता था कोईला, अठारवी सदी के उध्योगी करण का महतुपूर आधार बना इसका उध्योगिक उप्योग कई परवर्तनों से जुड़ा है अठारवी सदी में इसका उप्योग लो अयस्क को गलानी तथा लोहा इसपात उध्योग में किया जाने लगा भाप संचालित इंजन जिसका उप्योग रेल गाड़ी खीचने, जहाद चलाने वा कार खाने की मशीनों को चलाने के लिए किया जाता था कोईले के बिना संभव नहीं हो पाता वर्तमान में कोईले का उप्योग मुखे रूप से बिजली उत्पादन में होता है भारती भूगर्भिक सर्वेक्षन विभाग ने 2006 में अनुमान लगाया है कि 1200 मीटर की गहराई तक कोईले की तहों में लगभग 233 अरप टन कोईला संचित है यह विश्व के कुल अनुमानित भंडार का केवल एक प्रतिशत है यह मुख्यता बिटुमिनस प्रकार का कोईला है जो उत्तम प्रकार का नहीं है इसमें वाश्पिये पदार्थों तथा राख की मात्रा अधिक है और कारवन की मात्रा 55 प्रतिशत से अधिक नहीं है अधिकांश भंडार पूरु प्रायदीप पठार की कुछ नदियों की घाटियों में संचित है इस कारण भारत को प्रतिवर्ष 15 से 20 करोड टन कोईले का आयात करना पड़ता है भारत में कोईला शेत्रों का वित्रण भारत में कोईला शेत्र निम्नल के चार नदि घाटियों में इस्थित है पहला दामोदर घाटी जारखंड और पश्चिम बंगाल के कोईला शेत्र दूसरा सोन घाटी मध्र प्रदेश 36 गड़ और उत्तर प्रदेश के कोईला शेत्र 3. महानदी घाटी, 36 गड़ और ओडीशा के कोलक्षेत्र 4. गोदावरी घाटी, दक्षिन पश्चिम, मद्धिप्रदेश, महरास्ट और आंध्रप्रदेश के कोलक्षेत्र पेट्रोलियम आधुने क्युक का सबसे महत्रपूर्ण उर्जास्त्रोत पेट्रोलियम है लेकिन प्लास्टिक और खाट जैसे रासानिक उद्योगों में इसका बहुतायत उप्योग किया जाता है भारत में 2015 में लगभग 4 करोड टन पेट्रोलियम उद्पन्न किया गया जो की हमारे कुल उप्योग के एक चोथाई से कम है इस कारण भारी मात्रा में पेट्रोलियम और उससे बनी वस्तुए आयात करनी पड़ती है 2015 में 19 करोड टन पेट्रोलियम और उससे बनी वस्तुए आयात की गई हमारे सकल घेरलूत पादन का लगभग 5 प्रतिशत इस आयात में लगता है जो की बहुत अधिक है 1866 में भारत में उपरी असम घाटी में तेल खोजने के लिए कुए खोदे गए परन्तु इसका पता 1890 में डिगबोई में लगा 1893 में यहीं पेट्रोलियम को साफ करने के लिए तेल शोधक कारखाना खोला गया 1899 में असम आयात कमपनी की इस्थापना की गई अनिक शेत्रों में पेट्रोलियम खोजने का प्रयास किया गया और 1903 में नहर कटिया शेत्र की खोज हुई 1960 में गुजरात के अंकलेश्वर शेत्र वसुधारा से उत्पादन प्रारम हुआ 1961 के बाद पेट्रोलियम खोजने का काम काफी तेज किया गया और गुजरात के विभिन पेट्रोलियम शेत्रों का पता लगा साथ ही असम में भी कई शेत्र ढूंडे गए परिणामता उत्पादन तेजी से बढ़ा या 1961 से 513,000 तन से बढ़कर 1975 में 6,311,000 हो गया तट के निकट अब तटिये समुद्र में खुदाई 1970 में गुजरात के अलिया बेत में आरंब की गई 1975 में मुंबई हाई का पता लगा और अगले वर्ष से उत्पादन आरंब हुआ लगातार प्रयत्न के परिणाम सुरूप पूर्वी तटिये छेत्र गोदावरी तथकृष्ण गोदावरी बेसिन में पेट्रोलियम का पता चला और उत्पादन शुरू हो गया राजस्थान के बाड मेर में पेट्रोलियम का बड़ा भंडार पाया गया है भारत में पेट्रोलियम का अनुमानित भंडार 17 अरप्टन है या स्थलिये तथा अब तटिये छेत्रों में संचित है कुल भंडार चार शेत्रों में विद्रित है पहला उत्तर पूर्वी शेत्र उपरी असम घाटी अरुनाचल प्रदेश और नागलन दूसरा गुजरात प्रदेश खंभाद बेसिन और गुजरात के मैदान तीसरा मुंबई हाई अपतर प्रदेश तथा चोथा पूर्व तटिये प्रदेश गोदावरी कृष्णा और कावेरी बेसिन